पूरे देश में इस वक्त चुनावों की गूंज है। लोकसभा चुनाव की तैयारियाँ जोरों पर हैं। वादे, इरादे, दावों की झड़ी लगा दी गई है, घोषणाएँ की जा रही हैं। हमें वोट दे दो, सत्ता में हमें ला दो और आपका भविष्य उज्जवल हो जाएगा। लेकिन भविष्य क्या होता है? देश का भविष्य कौन है? वो हमारे युवा हैं, हमारे बच्चे हैं। ये जिन चुनावों को लेकर ताल ठोकी जा रही है, सबसे बड़ा मेला होता है चुनाव, सबसे बड़ा जश्न भी होता है, इसमें कतई कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये पाँच साल में आते हैं, चुनाव आते जाते रहते हैं, सत्ता भी आती जाती रहती है। ये अपने आप में इम्तिहान है, मैं इस बात को जरूर मानता हूँ। लेकिन चुनावी इम्तिहान से भी बड़ा एक इम्तिहान आप, मैं, हम सब, हमारे बच्चे, उन्हें इन इम्तिहानों से गुजरना होता है। आप गुजर चुके हैं, मैं गुजर चुका हूँ, हमारे बच्चे गुजर रहे हैं। और ये इम्तिहान ऐसे नहीं हर पाँच साल आ रहे हैं। इम्तिहान में फेल तो फेल, भविष्य का डब्बा गुल। पर इम्तिहान, हमारी परीक्षा की व्यवस्था दरअसल क्या एक नासूर बनती जा रही है? पूरी ज़िम्मेदारी से मैं यह शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ। पेपर लीक आम बात हो गई है, रोज बरोज खबरें आ रही हैं। चुनावी मौसम है, चुनावी इम्तिहान की तैयारियाँ चल रही हैं, लेकिन आपके, मेरे, हमारे बच्चे, देश का युवा, देश का भविष्य, वो भी इम्तिहान दे रहा है और पर्चे लीक हो रहे हैं। फिर पर्चा लीक हो गया। उत्तर प्रदेश में जनसंख्या के लिहाज से सबसे बड़ा राज्य, 80 लोकसभा सीटों वाला राज्य उत्तर प्रदेश, कल बारहवीं के गणित और जीव विज्ञान यानी कि मैथमेटिक्स और बायोलॉजी के पर्चे लीक हो गए बारहवीं के। और लीक कैसे हुए? दूसरे सत्र में ये इम्तिहान हो रहे थे। कुछ लोग कंफ्यूज भी होंगे, अरे मैथ्स और बायोलॉजी के इम्तिहान साथ साथ कैसे? उत्तर प्रदेश बोर्ड में आप गणित ले रहे हैं तो बायोलॉजी नहीं ले सकते, बायोलॉजी ले रहे हैं तो गणित नहीं ले सकते। सीबीएसई में ऐसा होता है। तो ये दो इम्तिहान हो रहे थे। सेकंड शिफ्ट में इम्तिहान चल रहा था, एक घंटे बाद एक WhatsApp group, all principal Agra नाम का एक व्हाट्सएप ग्रुप पर ये दोनों पर्चे सार्वजनिक कर दिए गए।
अब आप में से बहुत से लोग ये कह सकते हैं कि एक घंटे बाद हुआ ये तो, तो इसे पेपर लीक कैसे कह रहे हैं? अभी हमें क्या मालूम कितने घंटे पहले ये लीक हुआ था और पर्चा चल रहा है तब ये लीक हो गया, ये और गंभीर हो जाता है। कैसे लीक हो गया? और एक घंटे बाद भी क्या नकल का कारोबार भी इस पेपर लीक से जुड़ा हुआ है? एक धंधा जो बन गया है। 10-12 लोग लग जाएं एक पेपर को सुलझाने में, 10-12 मिनट में कर देंगे पूरा, और वो वापस व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए छात्रों के पास पहुंच सकते हैं। आप कहेंगे कि मोबाइल फोन तो नहीं ले जा सकते अंदर, मोबाइल फोन अंदर नहीं ले जा सकते, ये पर्चे लीक कैसे हो रहे हैं? ये एक माफिया काम कर रहा है क्या? एक सिंडिकेट, एक संगठित गिरोह जिसने इम्तिहान की इस व्यवस्था को अपने कब्जे में ले लिया है। और यह कहने पर मुझे मजबूर क्यों होना पड़ रहा है? क्योंकि यह पहला वाकया नहीं है। 17-18 फरवरी, आज से 2 हफ्ते पहले, और ABP news ने वो खबर दिखाई थी, सीधा सवाल हमने पूछा था, पुलिस कांस्टेबल भर्ती का इम्तिहान था, पर्चे लीक हो गए जी, सुबह सुबह ही पर्चा लीक हो गया। उससे पहले 11 फरवरी को, उससे एक हफ्ता पहले, यानी कि आज से 3 हफ्ते पहले, आरओ एआरओ की परीक्षा भी लीक हो गई थी। परीक्षा इम्तिहान क्या मजाक बनकर रह गए हैं? युवाओं की, बच्चों की भविष्य ये हमारी प्राथमिकता ही नहीं रह गया है क्या? बड़े भरे मन से और गुस्साए मन से मैं ये बात कह रहा हूं। अब एक आंकड़े पर गौर कीजिएगा। 12वीं की परीक्षा देने वाले 25,60,000 छात्र हैं उत्तर प्रदेश के। अब हुआ क्या है? डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिस DIOS, ये जो अधिकारी हैं, इन्होंने 3 सदस्यीय एक कमेटी बना दी। जैसा कि कांस्टेबल भर्ती में हुआ था, पहले कमेटी बन रही थी, हमने सवाल उठाया तो वो रद्द हुई। ABP news की खबर का वो असर था। तो 6 महीने बाद होगी परीक्षा। क्यों भाई? 10 दिन बाद कराइए, 20 दिन बाद कराइए। एक छात्र को एक परीक्षा की तैयारी में कम से कम 2 लाख रुपए लग जाते हैं, जो गरीब गुरबे हैं।
जो लोअर मिडिल क्लास से आते हैं, कमर टूट जाती है, कमर। अपने बच्चों का भविष्य संजोने के लिए माता पिता खर्च तो करते हैं, पर वो पानी की तरह ऐसे बहता दिखे, क्या गुजरती होगी उन परिवारों पर। 48 लाख से ज्यादा छात्र थे कांस्टेबल भर्ती के लिए अभ्यर्थी, और दस लाख उनहत्तर हजार कैंडिडेट्स थे आरओ एआरओ परीक्षा के लिए। और इस परीक्षा में क्या हुआ, क्या पता लगता है? आगरा का ये अतर सिंह इंटरमीडिएट इंटर कॉलेज था, इसमें कंप्यूटर ऑपरेटर विनय चौधरी, उसने ये पेपर व्हाट्सएप ग्रुप पर भेजा। एक अकेला आदमी ये काम कर सकता है या ये पूरा एक माफिया सिंडिकेट, जो शब्द मैंने इस्तेमाल किए, वो ऑपरेट कर रहा है? कहने को कानून सख्त किए जा रहे हैं, 10 साल की सजा, 1 करोड़ का जुर्माना, उसके बावजूद ये लीक ठीक क्यों नहीं हो रही? और मामला सिर्फ उत्तर प्रदेश का नहीं है, उत्तर प्रदेश को लेकर राजनीतिक बयानबाजी हो रही है। प्रियंका गांधी वाड्रा कह रही हैं परीक्षाओं के पेपर लीक हो रहे हैं, परीक्षा माफ-, माफिया और भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए बीजेपी करोड़ों बच्चों और युवाओं की बुनियाद खोखली कर रही है। अखिलेश यादव कह रहे हैं सरकार जानकर पेपर लीक करा रही है, नौजवानों का भविष्य खत्म किया जा रहा है। बहुत सारे बयान आए, पर थोड़ा और वील डिग इन डीप। मैंने नासूर शब्द का इस्तेमाल किया और अभी जो भर्तियों के लिए कंपेटिटिव एग्जाम्स जो होते हैं कि भाई नौकरी लग जाएगी, उसकी बात नहीं कर रहा हूं। दसवीं बारहवीं वहां पर भी किस तरह से जड़ें जमा ली गई हैं उसकी एक बानगी आपको देता हूं। राजस्थान में 2011 से 2022 के बीच 26 पेपर लीक हुए, 26। और 2018 से 2022, ये प्रियंका गांधी वाड्रा ने जो बयान दिया है उसका दूसरा पक्ष भी मैं आपको दिखा रहा हूं। 14 बार पर्चे लीक हुए, तब कांग्रेस की ही सरकार थी। बिहार में 10वीं का इम्तिहान 6 बार लीक हो चुका है।
छह बार दसवीं का इम्तिहान, कुल मिलाकर दस पेपर लीक हो चुके हैं सात सालों में। पश्चिम बंगाल में स्टेट बोर्ड एग्जामिनेशन, बोर्ड के इम्तिहान सात सालों में दस बार लीक हो चुके हैं, दस बार। तमिलनाडु में दोनों दसवीं और बारहवीं के बोर्ड के इम्तिहान 2022, दो साल पहले लीक हो गए थे। किसी भी राजनीतिक दल के किसी भी घोषणा पत्र में आपने देखा, सुना, पढ़ा कि ये पर्चा लीक, इसे बंद करके ही रहेंगे, इस दीमक को खत्म कर देंगे? किसी के घोषणा पत्र में आपने देखा? चुनाव चल रहे हैं, ये तो चलेंगे, कोई बात नहीं। अभी तो चुनावी तैयारियां, चुनावी परीक्षा की तैयारियों पर सभी का ध्यान है और लोकसभा चुनाव होते ही इस वक्त है जब आपके मेरे बच्चे, हमारे छोटे भाई बहन इम्तिहानों की तैयारियां कर रहे होते हैं। ऐसे में आज का सीधा सवाल, लगातार पेपर लीक सिस्टम कब होगा ठीक, और नेताओं का चुनावी इम्तिहान भविष्य पर कब देंगे ध्यान?
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।